हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज हम लोग एक इंटरेस्टिंग स्टोरी लिखने जा रहे हैं। तो आज का वीडियो काफी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है। आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। मैं आप लोगों को एक एक रूल बताऊंगा, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। और दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मैंने इस तरह से जितने भी वीडियोज बनाए हैं सभी वीडियोज को बारी-बारी से जरूर देखेंगे। आप लोगों को essay writing, story writing, advanced spoken English structure, daily use sentences, newspaper translation और भी बहुत सारी चीजें मिलेंगी। तो आप लोग एक बार प्लेलिस्ट जरूर चेकआउट करेंगे। दोस्तों यह English सीखने का one of the best channels है। यदि आप मेरे वीडियोज को रेगुलरली देखते हैं तो आपकी English डेफिनेटली इंप्रूव होगी। So without wasting much time let's get started now. एक बार एक व्यापारी था। व्यापारी यानी कि मर्चेंट। और दोस्तों जब सब्जेक्ट ना मिले तो हम लोग देयर को सब्जेक्ट बना देते हैं। जैसे एक लड़का था, देयर वाज ए बॉय। एक राजा था, देयर वाज ए किंग। एक व्यापारी था, देयर वाज अ मर्चेंट। एक बार यानी कि once, there was a merchant. Once there was a merchant. उसने अपने बगीचे में एक मंदिर बनाने के लिए कई बढ़ई और राजमिस्त्री को काम पर लगाया। काम पर लगाना यानी कि एम्प्लॉय करना। और यहाँ पर है बढ़ई यानी कि कारपेंटर, राजमिस्त्री यानी कि मेसन। बनाने के लिए बनाना यानी कि बिल्ड। तो दोस्तों यह सिंपल पास्ट टेंस में है। सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर वर्ब टू और फिर ऑब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट का पता कैसे करें? मन में पूछिए किसने बनाया, कौन बनाया, तो यहाँ पर जवाब मिलेगा उसने। तो यह क्या है? सब्जेक्ट। तो यहाँ पर लिखेंगे ही। उसके बाद वर्ब, काम पर लगाया, यहाँ पर हो जाएगा एम्प्लॉयड यानी कि वर्ब टू। ही एम्प्लॉयड, उसने काम पर लगाया। किनको? कई बढ़ई और राजमिस्त्री को। मेनी कारपेंटर्स एंड मेसन्स। क्या बनाने के लिए? एक मंदिर बनाने के लिए। टू बिल्ड अ टेम्पल।
कहां पर? अपने बगीचे में। यहां पर अपना के लिए हिज लिखेंगे, ही के अनुसार। आई रहता तो माय हो जाता, दे रहता तो देयर हो जाता, वी रहता तो आर हो जाता। Garden. He employed many carpenters and masons to build a temple in his garden. नियमित रूप से वे सुबह काम करते थे और दोपहर में लंच के लिए ब्रेक लेते थे। काम करते थे, ब्रेक लेते थे, इस तरह के सेंटेंस में आप वुड का यूज कर सकते हैं। जैसे वह रोज आता था, ही वुड कम डेली। और ऐसे सेंटेंस में यूज टू का भी यूज करते हैं पास्ट हैबिट को दिखाने के लिए, he use to come daily. और वुड का भी यूज होता है। तो यहां पर लिखेंगे regularly they would start working. काम करते थे, दे वुड वर्क भी आप लिख सकते हैं। और काम करना शुरू करते थे, दे वुड स्टार्ट वर्किंग सुबह, इन द मॉर्निंग। और दोपहर में लंच के लिए ब्रेक लेते थे, एंड टेक अ ब्रेक। मान लीजिए यहां पर भी वुड छिपा हुआ है, and would take a break, तो एक बार वुड यूज हो चुका है तो उसी से यहां पर भी काम चल जाएगा, इसलिए वर्ब वन यूज हुआ है, क्योंकि वुड के बाद यहां पर भी वर्ब वन यूज हुआ है। दोपहर में लंच के लिए for the mid day meals, आप फॉर द लंच भी लिख सकते हैं, और लंच दोपहर में ही होता है। आप यहाँ पर एट नून भी लिख सकते हैं, at noon for the lunch. Regularly they would start working in the morning and take a break for the midday meals. फिर शाम तक काम करने के लिए लौट आते थे। देन, यहाँ पर दे सब्जेक्ट है, छिपा हुआ है, रिटर्न्ड टू रिज्यूम यानी कि फिर से काम शुरू करना, देयर वर्क शाम तक, टिल इवनिंग। और दोस्तों आप चाहें तो यहाँ पर वुड रिटर्न भी लिख सकते हैं, यह सेंटेंस भी उसी से जुड़ा हुआ है। Then they would return to resume their work till evening. हालांकि दोस्तों इस तरह के सेंटेंस को आप सिंपल पास्ट टेंस में भी लिख सकते हैं, जैसा मैंने लिखा है, यह भी रॉन्ग नहीं है। Then they return to resume their work till evening. एक दिन बंदरों का एक समूह भवन स्थल पर पहुंचा और श्रमिकों को लंच के लिए जाते हुए देखा। तो दोस्तों यह भी है सिंपल पास्ट टेंस में, यानी कि सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर वर्ब टू और फिर ऑब्जेक्ट। दोस्तों मान लीजिए मैंने उसे जाते हुए देखा, आई सॉ हिम गोइंग। उसने मुझे खाते हुए देखा, ही सॉ मी ईटिंग। इस तरीके से लिखते हैं। और यहां पर है भवन स्थल, यानी कि at the site of the building. और पहुंचना के लिए अराइव यूज कर सकते हैं, अराइव एट। तो सबसे पहले लिखेंगे एक दिन बंदरों का एक समूह। तो बंदरों का एक समूह क्या है? Subject. One day a group of monkeys. दोस्तों आप चाहें तो यहाँ पर एस का यूज नहीं भी कर सकते हैं, अ ग्रुप ऑफ मंकी भी लिख सकते हैं। ग्रुप ही दिखा देता है कि बहुत सारे मंकी हैं। और यहाँ पर पहुंचा यानी कि अराइव्ड, भवन स्थल पर, at the site of the building. और श्रमिकों को लंच के लिए जाते हुए देखा, and saw the workers going. One day a group of monkey arrived at the site of the building and saw the workers going. एक बढ़ई लकड़ी के एक बड़े लॉग को आरी से काट रहा था। दोस्तों यह English वर्ड ही है लॉग, यानी कि इस तरह का जो लकड़ी रहता है जिसे हम लोग सिल्ली सील बोलते हैं, लट्ठे भी बोले जाते हैं। तो एक बड़ई लकड़ी के एक बड़े लॉग को आरी से काट रहा था। तो सबसे पहले यह किस टेंस में है? पास्ट कंटिन्यूअस टेंस। जैसे मैं जा रहा था, I was going, वे लोग खेल रहे थे, दे वर प्लेइंग, यानी कि was were plus I N G form. तो यहाँ पर एक बड़ई यानी कि अ कारपेंटर, वॉज, आरी से काटना सॉ कहलाता है और सॉ मीन्स देखा भी होता है। सी का वर्ब टू सॉ होता है और सॉ खुद में भी एक वर्ब है, इसमें आईएनजी फॉर्म लगा देंगे। A carpenter was sawing a huge log of wood. आरी से विद अ सॉ आप लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर सॉ ही दिखा देता है कि आरी से काटना। A carpenter was sawing a huge log of wood. चूंकि यह केवल आधा अधूरा ही था, उसने लॉग को बंद होने से रोकने के लिए बीच में एक कील लगा दी। तो दोस्तों इस तरह के कील को हम लोग वेज कहते हैं। जैसे इस तरह का रहता है, ऊपर चौड़ा रहेगा और नीचे इस तरीके से रहेगा, तो इसे कहेंगे वेज। आधा अधूरा, इसके लिए आप लिख सकते हैं हाफ डन। तो यहां पर आप लिख सकते हैं सिंस या फिर as it was half done. उसने लॉग को बंद होने से रोकने के लिए बीच में एक कील लगा दी। तो दोस्तों कील लगा देना यानी कील को रख देना, तो यहां पर आप प्लेस वर्ब का यूज कर सकते हैं। रोकने के लिए यानी कि प्रिवेंट, तो यहां पर लिखेंगे ही प्लेस्ड, क्या रख दिया, अ वेज, कहां पर, इन बिटवीन, लॉग को बंद होने से रोकने के लिए, to prevent the log from closing up, यानी कि बंद होने के लिए। As it was half done, he placed a wedge in between to prevent the log from closing up. इसके बाद वह अन्य श्रमिकों के साथ लंच के लिए चला गया। चला जाना यानी कि गो ऑफ, गो अवे का भी यूज करते हैं यानी कि दूर चले जाना, और गो ऑफ का अर्थ हुआ कि उस जगह से चले जाना। अन्य श्रमिकों के साथ अलोंग विद अदर वर्कर्स, तो यहां पर लिखेंगे then he went off, verb to use करेंगे, along with other workers, lunch के लिए for lunch. Then he went off along with other workers for lunch. जब सभी मजदूर चले गए तो बंदर नीचे आ गए और साइट के चारों ओर कूदने लगे। When all the workers went off, आप पैसिव वॉइस में भी लिख सकते हैं, were gone, तो बंदर नीचे आ गए। The monkeys came down, मान लीजिए पेड़ से, फ्रॉम द ट्रीज, और साइट के चारों ओर कूदने लगे। लगे रहने से आप स्टार्ट या बिगेन का यूज कर सकते हैं। जैसे वह हंसने लगा, he began to laugh, he started laughing, तो यहां पर लिखेंगे एंड स्टार्टेड जंपिंग। साइट के चारों ओर, अराउंड द साइट। दोस्तों इस साइट का अर्थ होता है जगह जहां पर कोई काम होता है। एक और साइट होता है जैसे आई साइट यानी दृश्य, और एक साइट होता है कोई भी पोएम पढ़ना जैसे रिसाइट करते हैं, साइट, कोट करना साइट कहलाता है। When all the workers were gone, the monkeys came down from the trees and started jumping around the site. वे औजारों के साथ खेलने लगे, तो यहाँ पर भी ये लगे यानी कि स्टार्टेड या began. They started playing with the tools. They started playing with the tools. एक बंदर था जिसे लॉग के बीच रखी कील के बारे में जानने की जिज्ञासा हुई। एक बंदर था, तो यहां पर लिखेंगे देयर वाज वन मंकी, यानी कि उनमें से एक बंदर, इसलिए आप यहां पर वन यूज करेंगे। There was one monkey who got excited या गॉट क्यूरियस, कील के बारे में जानने की जिज्ञासा हुई।
to know about the wedge, और यहाँ पर लॉग के बीच रखी, placed between the log. There was one monkey who got excited to know about the wedge placed between the log. वह लॉग पर बैठ गया और खुद को आधे कटे लॉग के बीच में रखकर कील को पकड़ लिया और उसे खींचने लगा। पकड़ लेना यानी कि कैच होल्ड ऑफ। कैच का पास्ट फॉर्म होता है कॉट। आधे कटे यानी कि हाफ स्प्लिट। खुद को रखकर यानी कि हैविंग प्लेस्ड, हैविंग प्लेस्ड हिमसेल्फ। वह लॉग पर बैठ गया। ही सैट, सीट से सैट बन जाएगा verb two, down on the log, और खुद को आधे कटे लॉग के बीच में रखकर, and having placed himself in between the half split log. He sat down on the log and having placed himself in between the half split log, कील को पकड़ लिया। Caught hold of the wedge और उसे खींचने लगा। And started pulling, उस पर जोर लगाकर, तो आप एट का भी यूज कर सकते हैं, पुलिंग एट इट यानी कि उस पर जोर लगाया। आप सीधे पुलिंग इट भी लिख सकते हैं। He sat down on the log and having placed himself in between the half split log, caught hold of the wedge and started pulling at it. अचानक कील बाहर आ गई, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं all of a sudden the wedge came out. All of a sudden the wedge came out. दोस्तों आप ऑल ऑफ अ सडन भी लिख सकते हैं, सडनली भी लिख सकते हैं। परिणाम स्वरूप एज अ रिजल्ट आधा कटा हुआ लॉग बंद हो गया। The half split log got closed, यानी कि बंद हो गया और बंदर लॉग के दरार में फंस गया। And the monkey got caught. दोस्तों आपके मन में एक सवाल होगा कि गॉट का यूज कैसे हो जाता है। जैसे दोस्तों मैं ट्रैफिक जैम में फंस गया तो आप क्या लिखते हैं, आई गॉट स्टक, यानी फंस गया, इन ट्रैफिक जैम। तो उसी तरह यहाँ पर गॉट क्लोज्ड बंद हो गया, गॉट कॉट फंस गया, in the gap of the log. As a result, the half-split log got closed and the monkey got caught in the gap of the log. जो दूसरों के काम में हस्तक्षेप करता है वह अवश्य दुख पाता है। तो यहां पर लिखेंगे one who interferes in others work surely comes to grief. Come to grief एक फ्रेजल वर्ब है। One who interferes in others' work surely comes to grief. But friends, you will not come to grief if you watch my videos regularly. Your English will definitely be improved. So watch all my videos regularly one by one. और दोस्तों आप लोगों को एंड स्क्रीन के रूप में बहुत सारे प्लेलिस्ट नजर आ रहे होंगे, उस पर क्लिक कीजिए और बारी-बारी से सभी वीडियोज को जरूर देखिए। चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में कुछ ना कुछ लिख दीजिए। आप चाहें तो मुझे कुछ रुपयों की सुपर थैंक्स भी कर सकते हैं यदि आपको मेरा एफर्ट अच्छा लगता है मुझे मोटिवेट करने के लिए। All right friends, thanks for watching, have a great day.